दोस्तों, स्वागत है आपका target with AJAY SIR class में। मैं प्रकाश सर हाजिर हूँ आपके लिए महत्वपूर्ण हिस्ट्री के प्रश्नों के साथ। ये ऐसे प्रश्न हैं जो आपके एग्जाम में पूछे ही पूछे जाएंगे। ये आप प्रश्न देख लीजिए, आप किसी भी अगर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यही प्रश्न है जो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। ठीक है, हंड्रेड परसेंट यहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे। मैं ऐसे प्रश्नों का कलेक्शन यहाँ पे लाया हूँ, किया हूँ, बहुत काफ़ी मैंने मेहनत की है और ऐसे प्रश्न आपके लिए मैं लाया हूँ जो आपके होने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। और यहीं से आपके जो भी हिस्ट्री के हड़प्पा सभ्यता से प्रश्न पूछे जाएंगे, यही प्रश्न पूछे जाएंगे। बस आप ये वीडियो देख लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। ठीक है, तो मैं आपको चलता हूँ क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की तरफ। यहाँ पे हर जो भी क्वेश्चन और आंसर होंगे, ऑप्शंस होंगे, सबको मैं यहाँ पे डिस्क्राइब करूँगा, आपको डिटेल में बताऊँगा। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की तरफ। सिंधु घाटी सभ्यता की विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल से घरों में कुओं के अवशेष मिले हैं? ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता की विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल से घरों में कुओं के अवशेष मिले हैं? ऑप्शन ए है हड़प्पा, ऑप्शन बी है कालीबंगा, ऑप्शन सी है लोथल, ऑप्शन डी है मोहनजोदाड़ो। दोस्तों हमारा राइट आंसर हो जाएगा मोहनजोदाड़ो। आपको पता है मोहनजोदाड़ो का अर्थ क्या होता है? मोहनजोदाड़ो का अर्थ होता है मृतकों का टीला, मृतकों का टीला। ठीक है, मैं सब यहाँ पे डिस्क्राइब करूंगा। यहाँ पे मोहनजोदाड़ो का अर्थ कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि मोहनजोदाड़ो से क्या तात्पर्य है, तो आपको चार ऑप्शन दे देगा, इसमें राइट आंसर होगा मृतकों का टीला। ठीक है, मोहनजोदाड़ो के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। इसकी खोज आर डी बनर्जी ने 1922 में की थी या कराई थी। इसकी खोज R D Banerjee, R D Banerjee द्वारा 1922 में कराई गई थी। ठीक है, देख लीजिए, यह पंजाब पाकिस्तान के लरकाना जिले में सिंधु नदी के तट पर स्थित है। कहाँ पे स्थित है? पंजाब के लरकाना जिले में, जो कि पाकिस्तान में स्थित है, सिंधु नदी के तट पर स्थित है। ठीक है, ये ग्रेट बाथ, मंडल भवन निर्माण और विधानसभा हॉल इस स्थल की विशेषताएं हैं। क्या क्या यहाँ से पाया गया था? ग्रेट बाथ मतलब बड़ा सा स्नान घर, ठीक है, बड़ा स्नान घर, स्नान घर, ठीक है, और क्या क्या दोस्तों? मंडल भवन निर्माण और विधानसभा हॉल इसकी विशेषताएं हैं। पशुपति महादेव के मुहर और बुना कपास के टुकड़े खुदाई के द्वारा मिले। खुदाई के दौरान कौन कौन से मिले हैं, क्या क्या चीज़ें यहाँ से मिली है, देख लीजिए दोस्तों। पशुपति की मुहर, पशुपति मुहर और क्या क्या, बुना कपास, बुना कपास याद रखिएगा, बुना कपास, ठीक है। ये हमारा राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन डी मोहनजोदाड़ो। हड़प्पा के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। हड़प्पा, हड़प्पा की खोज की थी दयाराम साहनी ने 1921 से 1923 के दौरान इसकी खुदाई कराई थी दयाराम साहनी ने, हड़प्पा की। दयाराम साहनी याद रखिएगा। ये भी पंजाब पाकिस्तान के मोंटगोमरी जिले में रावी नदी के तट पर स्थित है, ठीक है। मोहनजोदाड़ो सिंधु नदी के तट पर स्थित है पंजाब के लरकाना जिले में, और हड़प्पा जो है ये स्थित है पंजाब के मोंटगोमरी जिले में रावी नदी के तट पर। इस पे क्या-क्या वस्तुएं यहाँ से मिली है? पत्थर की नटराज की मूर्ति और कब्रिस्तान, ठीक है, यहाँ की खुदाई के दौरान मिली है, ठीक है। देख लेते हैं कालीबंगा के बारे में थोड़ा सा। कालीबंगा, कालीबंगा का अर्थ क्या होता है दोस्तों? काला चूड़ी या काली चूड़िया। कालीबंगा कहाँ स्थित है? कालीबंगा स्थित है भारत के राजस्थान में, राजस्थान में स्थित है, ठीक है। 1961 में बीबी लाल द्वारा खुदाई की गई थी, ठीक है। कालीबंगा घग्गर नदी के तट पर स्थित है। यहाँ से कौन-कौन सी वस्तुएं हमें प्राप्त हुई हैं और क्या-क्या मिला है? जोता हुआ खेत मिला है, लकड़ी के कुंड के साक्ष्य मिले हैं, सात आग बेटियां मिली हैं, ऊँट की हड्डी और अंत्येष्टि के दो प्रकार के, एक पारिपत्र गंभीर और आयताकार कब्र पाया गया है, ठीक है। और क्या है दोस्तों? लोथल, लोथल के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। लोथल कहाँ पे स्थित है? गुजरात में, गुजरात में स्थित है लोथल, ठीक है। और लोथल की खुदाई किसने करवाई थी? उन्नीस सौ चौवन में एस आर राव द्वारा खुदाई की गई थी, ठीक है। उन्नीस सौ चौवन एस आर राव द्वारा इसकी खुदाई की गई थी, ठीक है। यह भोगवा नदी पे स्थित है, पं, पं, सॉरी गुजरात में भोगवा नदी पे स्थित है लोथल, भोगवा नदी के तट पर स्थित है। शहर का विभाजन गढ़ और निचले शहर और गोदी जहाज, गोदी का अर्थ होता है जहाज बनाने का स्थान, ठीक है, यहाँ पे किया गया था। और यहाँ पे चावल के साक्ष्य भी मिले हैं, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर, उम्मीद करता हूँ कि सारा सारा कुछ आपको यहाँ पे समझ में आ गया, सब कुछ मैंने डिटेल में डिस्क्राइब किया है। आप एक बार स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर दोबारा वीडियो आप इस एक बार देख लेंगे तो सब कुछ क्लियर हो जाएगा। और आप अगर वीडियो ये अच्छे से देखते हैं तो कोई भी क्वेश्चन आपका यहाँ से हड़प्पा से या सिंधु सभ्यता से बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। हमारा दूसरा क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? A Harappa, B Mohenjodaro, C Lothal या डी इनमें से कोई नहीं। तो जो भारत में स्थित है मैंने आपको अभी बताया कि जो लोथल है वो गुजरात के, गुजरात में स्थित है, ये भारत में स्थित है। हड़प्पा हमारा पाकिस्तान में है और मोहनजोदाड़ो जो है वो भी हमारा पाकिस्तान में है। दोनों अलग-अलग जगह पे स्थित है। जैसे हड़प्पा हमारा कहाँ स्थित है? पंजाब पाकिस्तान प्रांत के पंजाब मोंटगोमरी जिले में स्थित है। और मोहनजोदड़ो कहाँ पे स्थित है दोस्तों? पंजाब के लरकाना जिले में स्थित है। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। निम्न में से किस पशु की आकृति जो मुहर पर मिली है जिससे ज्ञात होता है कि सिंधु घाटी एवं मेसोपोटामिया की सभ्यताओं के मध्य व्यापारिक संबंध थे? ठीक है, ऑप्शन घोड़ा, ऑप्शन बी है गधा, ऑप्शन सी है बैल, ऑप्शन डी है हाथी। दोस्तों हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बैल। ठीक है, ये पशु की आकृति जो मोहर पर मिली है जिससे ज्ञात होता है कि सिंधु घाटी एवं मेसोपोटामिया की सभ्यताओं के मध्य व्यापारिक संबंध थे। ठीक है, अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को शेयर करें। ठीक है, फोर्थ नंबर क्वेश्चन की तरफ चल, चलते हैं। कपास का उत्पादन सर्वप्रथम सिंधु क्षेत्र में हुआ जिसे ग्रीक या यूनान के लोगों ने किस नाम से पुकारा? ऑप्शंस हमारे हैं ए सिंडन, बी कॉटन, सी ए और बी दोनों, या डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा कपास का उत्पादन सिंधु क्षेत्र में हुआ था, उसे ग्रीक या यूनान लोग किस नाम से पुकारते थे? सिंडन के नाम से, सिंडन के नाम से। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ। हमारा फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता के बारे में कौन सा कथन असत्य है? ऑप्शन है नगरों में नालियों की सुदृढ़ व्यवस्था थी, ऑप्शन बी है व्यापार और वाणिज्य उन्नत दशा में था, ऑप्शन सी है मातृ देवी की उपासना की जाती थी, ऑप्शन डी है लोग लोहे से परिचित थे। दोस्तों हमारा राइट जो आंसर हो जाएगा जो असत्य है, पहले असत्य को आप अंडरलाइन कर लीजिए, फिर देखिए हमारे ऑप्शन नगरों एवं नालियों की सुदृढ़ व्यवस्था थी, मतलब उस समय सिंधु घाटी सभ्यता में नगरीकरण व्यवस्था, जो नगरीकरण व्यवस्था प्रचलित थी। ठीक है, आज के वर्तमान समय के अनुसार उस समय नगरीकरण हो गया था, सिंधु घाटी सभ्यता नगरीकृत प्रणाली थी। व्यापार और वाणिज्य उन्नत दशा में था, ये भी सही है। मातृ देवी की उपासना की जाती थी, ये भी सही है। असत्य जो है लोग लोहे से परिचित थे, बिल्कुल नहीं, लोग लोहे से परिचित नहीं थे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। सैंधव स्थलों के उत्खनन से प्राप्त मोहरों पर निम्नलिखित में से किस पशु का सर्वाधिक उत्कीर्णन हुआ है? ऑप्शन है शेर, ऑप्शन बी है घोड़ा, ऑप्शन सी है बैल, ऑप्शन डी है हाथी। ठीक है, राइट आंसर दीजिएगा। हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बैल। सैंधव स्थल के उत्खनन से प्राप्त मोहरों पर निम्नलिखित में से किस पशु का सर्वाधिक उत्कीर्णन हुआ है? तो सर्वाधिक उत्कीर्णन प्राप्त हुआ है वो बैल का हुआ है। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। हड़प्पावासी किन किन धातुओं का आयात करते थे? ऑप्शंस है हमारे कोट में जो दिए गए हैं, चांदी, टीन, सोना। देख लीजिए ऑप्शन, क्या ए और बी एक दो तीन तीनों आयात करते थे, या एक और दो आयात करते थे, या एक और तीन आयात करते थे, या दो या तीन आयात करते थे। तो दोस्तों मैं आपको बड़ा बता दूँ कि हड़प्पावासी जो थे वो चांदी, टीन और सोना तीनों का आयात करते थे। हमारा ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन एट की तरफ। किस हड़प्पाकालीन स्थल से नृत्य मुद्रा वाली स्त्री की कांस्य से मूर्ति प्राप्त हुई है? ठीक है, ऑप्शन ए है मोहनजोदाड़ो, जिसका अर्थ होता है मृतकों का टीला। ऑप्शन बी है कालीबंगा, काली चूड़िया। ऑप्शन सी है हड़प्पा। ऑप्शन डी है बनावली। तो दोस्तों हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मोहनजोदाड़ो। मोहनजोदाड़ो के बारे में थोड़ा सा मैं फिर से आपको बता देता हूँ कि इसका अर्थ होता है मृतकों का टीला। इसकी खोज आर डी बनर्जी द्वारा 1922 में की गई थी। यह पंजाब के पाकिस्तान में पंजाब प्रांत के लरकाना जिले में सिंधु नदी के तट पर स्थित है। यहाँ बड़ा स्नानागार, मंडल भवन निर्माण और विधानसभा हॉल इसकी विशेषताएं हैं। यहाँ पशुपति महादेव की मुहर और बुना कपास टुकड़े की खुदाई के दौरान मिले हैं। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। हड़प्पाकालीन स्थल रोपड़ या पंजाब किस नदी के किनारे स्थित है? A Chenab, B Sutlej, C Sindhu या डी रावी। दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वो सतलज। ठीक है, जो सतलज के किनारे स्थित शहर है वो है रोपड़, जो पंजाब में है। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। निम्न में से सिंधु घाटी सभ्यता में प्रचलन में था, इसमें से क्या प्रचलन में था? ए पर्दा प्रथा थी, बी वेश्यावृत्ति थी, सी दोनों। तो दोस्तों हमारा राइट आंसर हो जाएगा सिंधु घाटी सभ्यता सभ्यता के दौरान पर्दा प्रथा और वेश्यावृत्ति दोनों सभ्यता प्रचलित थी। राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ऑप्शन क्वेश्चन ग्यारह की तरफ चलते हैं। सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे। ऑप्शन है आत्म आत्मा और ब्रह्म में, ऑप्शन बी है कर्मकांड में, ऑप्शन सी यज्ञ प्रणाली में, ऑप्शन डी है मातृ शक्ति में। तो दोस्तों जो सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे वो मातृ शक्ति में करते थे। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की तरफ। भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर कौन सा है? A Harappa, B Punjab, C Mohenjodaro या डी सिंध। तो जो भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर है वो है हड़प्पा, जिसकी खोज 1921 से 23 के दौरान राजा किसके द्वारा की गई थी दोस्तों बताइएगा आप, मैंने आपको बताया अभी दयाराम साहनी के द्वारा की गई थी। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल गुजरात में स्थित है? ए कालीबंगा, आपको बताया ये राजस्थान में स्थित है, बी रोपड़ ये पंजाब में स्थित है, बनावली ये हरियाणा में स्थित है, लोथल ये गुजरात में स्थित है। ठीक है, याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है सारे ही क्वेश्चन, बहुत ही महत्वपूर्ण। आपको अच्छा लग रहा हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में मोटिवेट करिएगा। और देख लेते हैं बनावली के बारे में थोड़ा सा। बनावली जो स्थल है हरियाणा में, इसकी खोज आर एस बिष्ट द्वारा 1973 में की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? R S Bisht, R S Bisht द्वारा।
बिष्ट द्वारा 1973 में की गई थी। यह सरस्वती नदी के तट पर स्थित है। दोनों पूर्व हड़प्पा और हड़प्पा संस्कृति और अच्छी गुणवत्ता के साथ जौ के साक्ष्य यहाँ मिले हैं। यहाँ किसके साक्ष्य मिले हैं? जौ के साक्ष्य मिले हैं। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ। किस जिले में मोहनजोदाड़ो स्थित है? अभी आपको बताया, A Larkana, B Montgomery, C Sindh या डी उधमपुर। दोस्तों बताइएगा, आपको मैंने ऊपर बताया है किस जिले में मोहनजोदाड़ो स्थित है दोस्तों। तो मोहनजोदाड़ो जो हमारा स्थित है वो स्थित है लरकाना जिले में। ठीक है, लरकाना जिले में मोहनजोदाड़ो स्थित है, आप याद रखिएगा। और जो मोंटगोमरी जिले में कौन सा स्थल स्थित है? वो स्थित है हड़प्पा। ठीक है, हड़प्पा स्थित है यहाँ पे मोंटगोमरी जिले में। ठीक है, लरकाना जिले में मोहनजोदाड़ो स्थित है, याद रखिएगा आप लोग। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ। आर्यन जनजातियों की प्राचीनतम बस्ती कहाँ है? A Uttar Pradesh, B Bengal, C Sapta Sindhu या डी दिल्ली। आर्यन जनजातियों की जो प्राचीनतम बस्ती है वो है Sapta Sindhu. Right answer option C हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ। 16 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी की सभ्यता से संबंधित स्थल नहीं है? ए कालीबंगा जो कि स्थित है, ये कहाँ है? राजस्थान, सॉरी हाँ राजस्थान में। ये तो सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित स्थल है। रोपड़ ये स्थित है कहाँ पे दोस्तों? पंजाब में, ये भी स्थित है। और ये लोथल, ठीक है, ये गुजरात में स्थित है। और ये भी सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित, लेकिन पाटलिपुत्र जो है पटना का प्राचीन नाम, ये सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित नहीं है, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता का जो क्षेत्र था वो पश्चिमी उत्तर प्रदेश मेरठ तक ही फैला हुआ था, विस्तृत था। ठीक है, तो ये हमारा रॉन्ग आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी इसके अकॉर्डिंग राइट। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की तरफ। हड़प्पा किस नदी के तट पर बसा है? A Jhelum, A Jhelum, B Ravi, B Ravi, C Sindhu या डी चिनाब। बताइएगा दोस्तों हमारा कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा हड़प्पा रावी नदी के तट पर स्थित है, रावी नदी के तट पर स्थित है, याद रखिएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की तरफ। सिंधु घाटी सभ्यता का गोदी बड़ा लोथल यहाँ स्थित है, कहाँ पे स्थित है ये बताइए? गोदी बड़ा किसके लिए प्रसिद्ध है? यहाँ पे क्या बनाया जाता दोस्तों? अभी आपको बताया मैंने, गोदी बड़ा बताइएगा क्या बनाया जाता था? जहाज। ठीक है, जो हमारे पानी के जहाज होते थे, यहाँ पे इनके कुछ अवशेष मिले हुए हैं। और गोदी बड़ा लोथल ये कहाँ स्थित है? गुजरात में स्थित है, ऑप्शन ए is right. ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। हड़प्पा सभ्यता के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शंस हमारे हैं, देख लेते हैं कौन कौन से कुट में दिया गया है। हड़प्पा संस्कृति सिंध और पंजाब में परिपक्व है, ठीक है, यहाँ से दक्षिण तथा पूर्व की ओर फैली हुई है। वह क्षेत्र जहाँ वह फैली मिस्र तथा मेसोपोटामिया से बड़ा है। तो दोस्तों हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये तीनों ही सही है। ठीक है, question number twenty and last question की तरफ चलते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी है? ऑप्शन ए है ब्राह्मी, ऑप्शन बी है तमिल, ऑप्शन सी है खरोष्ठी, ऑप्शन डी है अज्ञात। तो दोस्तों आज तक की जो सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि है वो पढ़ी नहीं जा सकी है, इसकी लिपि है अज्ञात। ठीक है, क्योंकि हर जगह पे अलग-अलग ये लिपियों में इसकी मिलती है, कहीं पे एक तरह से इस, इसकी लिपि नहीं मिली है। तो इस ये लिपि अब तक इसकी खोज नहीं की जा सकी है कि कौन सी लिपि है, इसलिए अज्ञात लिपि के नाम से हम इसे जानते हैं। दोस्तों हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर अच्छा लगा हो तो मोटिवेट करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और अधिक से अधिक चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you for watching.